नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका deep knowledge में। आज मैं आपसे एक ध्यान की क्रिया कराऊंगा। बहुत सिंपल क्रिया है। इस क्रिया को सिखाया है भगवान श्री दत्तात्रेय ने, जो दुनिया के सबसे महान योग गुरु माने जाते हैं और मेरे हिसाब से वो एक अवतार थे। थे क्या, बहुत से लोग ये भी मानते हैं कि वो अभी भी हैं। अगर कोई योगी बहुत डीपली उनसे कनेक्ट होना चाहता है, मिलना चाहता है, तो प्रकट हो जाते हैं, उनको दर्शन भी देते हैं। बहुत बार सपने में दर्शन देते हैं मॉलिक्यूलर वर्ल्ड में, और बहुत बार फिजिकली भी दर्शन देते हैं। मुझे बहुत बार उनके साथ सीखने का मौका मिला है। तो ये जो टीचिंग्स थी उन्होंने परशुराम को दिया था, अपने शिष्य परशुराम को। मैंने देखा सदगुरु अपने ध्यान में सिखाते हैं कि आपको आंख बंद कर लेना है, रीढ़ की हड्डी सीधी रखनी है और अपने आप से बार बार ये कहना है या ये सोचना है कि ये शरीर मैं नहीं हूँ, ये शरीर मैं नहीं हूँ, ये मन मैं नहीं हूँ। ये बार बार रिपीट करना है। लेकिन मेरे हिसाब से अगर हम किसी चीज़ को रिपीट करते हैं तो धीरे धीरे हमारे ब्रेन के सेल्स में उस चीज़ के प्रति अवेयरनेस कम हो जाती है। कोई भी चीज़ आप रिपीट करते हैं तो धीरे धीरे हमारे ब्रेन की ये हैबिट है कि उसको अपनी अवेयरनेस बचानी होती है, इसलिए इनफैक्ट इसलिए वो हैबिट बनाता है। तो मैं आपको यहाँ पर सिखा यही रहा हूँ कि कैसे आप अपने शरीर से अलग हो सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ मैं आपको कुछ इंसाइट्स भी दूंगा। उसमें आपको क्या करना है, अपनी आंखें बंद कर लीजिए और जो कुछ भी मैं यहाँ पर बता रहा हूँ उसको सुनिए और ध्यान होने दीजिए। Just listen to it and let the meditation happen. ये पूरा ब्रह्मांड तुम्हारे सूक्ष्म शरीर के एक कोने में हो रहा है, ठीक ऐसे जैसे स्वप्न होता है। जब तुम सोते हो तुम्हारे शरीर के किसी कोने में स्वप्न होता है, ठीक ऐसे ही तुम्हारे ही सूक्ष्म शरीर के एक कोने में ये फिजिकल वर्ल्ड हो रहा है। जब तुम आंखें बंद करते हो तो तुम्हें एक गहरा नीला आकाश दिखता है। वो कुछ और नहीं है, तुम्हारे ही सूक्ष्म शरीर की एक छाया है। तुम अभी ये समझ नहीं पा रहे हो क्योंकि तुम बॉडी कॉन्शियसनेस के साथ फंसे हुए हो। इसीलिए सबसे पहला काम तुम्हारा यही है कि तुम बॉडी कॉन्शियसनेस से अलग हटकर गॉड कॉन्शियसनेस के साथ एक हो जाओ, और ये ध्यान के ज़रिए होगा। इसके लिए तुम्हें एक भरोसा चाहिए। तुम्हें मानना होगा कि तुम ये शरीर नहीं हो, तुम स्वयं ईश्वर हो। हमारी मान्यता बड़ी मजबूत होती है। हम जिस किसी चीज़ को मान लेते हैं वो हमारे लिए सच हो जाता है। अगर आप रोज़ रोज़ ये रिपीट करें मैं गरीब हूँ, तो हमारा मन इस बात को मान लेता है और ये बात हमारे लिए सच हो जाती है।
लेकिन यहाँ मैं आपसे एक सच कहना चाहता हूँ कि आप ये शरीर नहीं हैं, आप स्वयं ईश्वर हैं। धीरे धीरे आपकी बुद्धि ये बात समझ पाएगी और उसी से आपका अहंकार गायब होता जाएगा। आप जो कुछ भी खोज रहे हैं वो आप ही के अंदर है, लेकिन उसका एक पॉइंट है, एक सोर्स है। उसी सोर्स को महसूस करने को ध्यान कहा जाता है। और वही सोर्स जो आपके शरीर में है वो सबसे पवित्र है, वही प्रार्थना के लायक है, वही याद करने लायक है और वही होने लायक है। इस ब्रह्मांड में केवल परमात्मा ही है और कुछ नहीं है। जब दुनिया में कहीं कोई जन्म होता है तो किसी इंसान का जन्म नहीं होता, तीन गुणों का जन्म होता है, तीन अलग अलग गुणों का। इन तीनों गुणों का सेंटर, केंद्र एक है, अद्वैत है। जैसे एक दिए को जलने के लिए तेल चाहिए, ऐसे ही एक चेतना को निकलने के लिए उसके अंदर में परमात्मा चाहिए। एक दिए को जलने के लिए तेल चाहिए, ठीक ऐसे ही एक चेतना को निकलने के लिए शरीर के अंदर में परमात्मा चाहिए। लेकिन जब तक तुम्हारा मन अपने आप को ये मानता रहेगा कि मैंने ये अच्छा किया, मुझसे ये बुरा हुआ, तब तक उस सोर्स के पास पहुंचना मुश्किल होगा। तुम्हारी चेतना बहुत पवित्र है, बहुत मीठी है। क्यों? क्योंकि वो परमात्मा से निकल के आ रही है। थोड़ा सोचो, तुम अपने बल पर क्या कर पाते हो? क्या सो सकते हो खुद से? क्या अपनी मर्जी से जग सकते हो? क्या तुम अपनी मर्जी से कुछ भी कर सकते हो? अपनी सांस रोक सकते हो? अपनी भूख को ख़त्म कर सकते हो? जब सब कुछ तुम्हारे शरीर को होता है तो तुम्हारे अंदर में एक कर्ता भाव क्यों? ये तो एक लाइफ सोर्स है जो तुम्हारे सभी कर्मों के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तुम तो केवल उसको विटनेस करते हो, साक्षी हो। जो कुछ भी तुम सोचते हो वो झूठ है और झूठी बातों पर ध्यान देते हो। ध्यान तो तुम्हें अपने अंदर सोर्स पे देना पड़ेगा। तुम्हारा बचपन आया, उसके बाद जवानी आई, इन दोनों में क्या चीज़ है जो कॉमन है, जिसको तुम कहते हो मैं? जो कुछ बदलता है वो माया है। जब तुम इस शरीर का कॉन्सेप्ट अपनी समझ से झुटला दोगे, उसके बाद तुम जिस चीज़ को एक्सपीरियंस करोगे वो है ट्रू नेचर ऑफ परमात्मा।
मैं जब बात कर रहा हूं तो तुम्हारे शरीर से बात नहीं कर रहा हूं। तुम्हें भी शरीर बन के मेरी बात नहीं सुननी चाहिए। शरीर को रहने दो, उसको स्वस्थ रहने दो, शांत रहने दो, लेकिन उस चीज़ को जानो जो इस शरीर में आता है और जाता है। ये जानो कि तुम शरीर नहीं हो, शरीर को अनुभव करने वाले हो। उसको पूरा ध्यान दो जो हर अनुभव को जी रहा है। अपने दिमाग में ये बात रखो कि तुम इस शरीर से आने वाली एक रोशनी हो और उसके बाद अपने कर्म करो। चेतना एक दिया है और उस दिए की रोशनी आ रही है सोर्स से। तुम्हारे अंदर से लाइट निकल रही है, लेकिन उस लाइट का सोर्स है परमात्मा। अच्छा, एक बात बताओ, क्या कभी आसमान में कोई गड्ढा देखा है, कोई छेद देखा है? क्या तुम्हारी आंखों में से निकलने वाली रोशनी तुम्हारे सेल्फ की रोशनी नहीं है? क्या रोशनी आदमी या औरत होती है? ये कॉन्सेप्ट है तुम्हारा जो शरीर को देखती है और इसीलिए मौत से डरती है। तुम पहले चीज़ों को उम्मीद करते हो और उसके बाद उनको पा जाते हो। तुम जो दुख पाते हो तुम्हारी ही उम्मीद में से निकला हुआ एक अनुभव है। क्या कभी किसी ने रोशनी को, लाइट को मरते हुए देखा है? तुम ये सारी बातें सुन रहे हो, ये एक सतगुरु के मुंह से सुन रहे हो, इसलिए ये सुनना ही तुम्हें मुक्त कर सकता है। तुम्हारे लिए तपस्या की ज़रूरत नहीं है, जप भी करने की ज़रूरत नहीं है। केवल अपने गुरु की बात को ध्यान से सुनो, समझो और याद रखो, और तुम बिना किसी एफर्ट के पहुंच जाओगे परफेक्शन तक। ये मंत्र है तुम्हारा, जिसके ज़रिए तुम्हारे ईश्वर तक पहुंचने का दरवाज़ा खुलेगा। तुम ही वो ट्रू सेल्फ हो, इसके बारे में कोई सवाल ही नहीं है। जो रोशनी होती है वो स्पॉटलेस होती है, उसमें कोई दाग नहीं होता। उसकी मृत्यु कैसे हो सकती है? इस समय कौन सुन रहा है? वो तुम्हारा ट्रू सेल्फ है। लेकिन जब ये चेतना भी भूल जाएगी अपने बारे में, उस समय तुम एक पीस का अनुभव करोगे। अभी फ़िलहाल तुम्हें अपने शरीर की चेतना है, धीरे धीरे ये चेतना भी गायब हो जाएगी। तुम्हें गहरा नीला आकाश दिख रहा है आंख बंद करने पे, उसमें कोई ब्रेक है, कोई रुकावट है? वो सब जगह फैला हुआ है। जो कुछ भी तुम्हारा गुरु तुमसे कहता है उसको पूरे तन मन से समझो और फॉलो करो, क्योंकि वही तुम्हें तुम्हारे परम चेतना तक पहुंचा सकता है। बहुत जल्दी तुम्हारी आंखों में वो नीला आकाश गायब हो जाएगा और बचेगा प्योर कॉन्शियसनेस, जो परम साक्षी है। ये ध्यान की चौथी अवस्था है, जिसमें तुम सब कुछ होते हो और सब कुछ तुम होता है। तुम जो जो देखते हो वो सब तुम ही होते हो। तुम्हारी चेतना का स्वाद तुम्हारे डिवाइन फ्रैगमेंट से आ रहा है।
उस डिवाइन फ्रैगमेंट में करोड़ों अरबों ब्रह्मांड हैं। बुद्धि से तो बहुत लोग इस बात को समझ जाते हैं, लेकिन करोड़ों में एक होता है जिसको सदगुरु की बात पे भरोसा हो पाता है, और ऐसा इंसान दुनिया का सबसे किस्मत वाला इंसान होता है, क्योंकि उसे सेल्फ नॉलेज के विज्ञान पे भरोसा हो चुका है। तुम्हारा सबसे बड़ा पाप यही है कि तुम मानते हो कि तुम शरीर हो, इसीलिए तुम्हारे अंदर का जो एब्सोल्यूट है उसके होने के बावजूद, जो कभी मरता नहीं, उसके होने के बावजूद तुम्हें मौत का अनुभव करना पड़ता है। मृत्यु के समय कोई नहीं बचता, लेकिन तुम बचते हो। इसलिए तुम्हें चूज़ करना होगा, तुम्हें डिसाइड करना होगा। किसी और के ऊपर डिपेंड मत हो। किसी की पूजा करके तुम खुद को नहीं जान सकते। तुम्हें इस ज्ञान की ही पूजा करनी होगी। अपने गुरु के शब्दों को सुनना और समझना होगा, और फिर तुम देखोगे तुम्हारे अंदर करोड़ों अरबों ब्रह्मांड खेल रहे हैं तुम्हारी चेतना में। अगर तुम अज्ञानी मर जाते हो, केवल शरीर रूप में मरते हो, तो ये सबसे बड़ी बदकिस्मती है, क्योंकि अगर इस दुनिया में कोई ईश्वर है तो तुम्हारा सेल्फ है, तुम्हारा सेल्फ रियलाइजेशन है, और वही है मुक्ति का द्वार। दोस्तों, अगर आप इस पूरे वीडियो को अपने कॉपी में लिख लेते हैं, एक बार, दो बार, तीन बार, तो उसी से ही धीरे धीरे आप सेक्शन टू बी, थ्री और फोर खोल सकते हैं। ये डिवाइन फ्रैगमेंट में से निकली हुई सीक्रेट नॉलेज है जो गुरु दत्तात्रेय ने परशुराम को दिया था, कृष्ण ने अर्जुन को दिया था, मुनि वशिष्ठ ने भगवान राम को दिया था, और इसी ज्ञान से वो सारे इस फिजिकल बॉडी के कॉन्शियसनेस से मुक्त हो पाए, और आप भी हो जाएंगे।